आपना बिहार मैं हूँ आपके साथ विभा उपाध्याए आज मुहर्रम है और आज के दिन हजरत इमाम हुसेन को मानने वाले खुद को तकलीफ देकर मातम मनाते हैं लेकिन इस दोरान कई जखों पर जुलूस के दोरान विवाधित फिलस्तीनी जंडा लहराया गया ता आपके सामने हम four तस्वीरे दिखाने जा रहे हैं इन तस्वीरों को देखकर और देखे इस वक्त आपके सामने यह पां दंगी यहाँ दोनों दिख रहा है बेयार के अलग-अलग एलाकों में मोहरम जुलूस में जम कर बवाल देखनी को मिला कहीं पुलिस पर हमला किया जाता है तो कहीं दुकानदार की बड़ी बेरहमी से पिटाई कर दी गई कहीं लूटपाट की कोशिश की जाती है तो कहीं लाठी डंडे से हमला कर दिया गया हाना कि मोहरम जुलूस को लेकर पुलिस अलर्ट पर है चप्पे चप्पे पर पुलिस की तैनाती की गई है जुलूस पर सीसी टीवी और ड्रोन कैमरे से निगरानी तक रखी जा रही है लेकिन सवाल यही कि मोहर्रम में हुर्दंग आखिर क्यूं। तो मोहर्रम जुलूस में हुर्दंग और ताजिया के नाम पर टांडों की घटना को लेकर केंड्रिय कपडा मंत्री गिनरास सिंग ने विपक्ष पर जम कर निशाना साधा। पट्ता के राजा बाजार में हुई घटना और मुझजफर पुर में पोलिस पर पत्थरबाजी को लेकर गिनरास सिंग ने कहा कि ऐसी घटनाओं पर मुसल्मानों का वोट लेने वाले लालू प्रिसाद और कॉंग्रेस की जबान आखिर क्यों नहीं खुलती है गिनरास सिंग कि एंडी सरकार में दादा गिरी नहीं चलेगी इसका जवाब उनको देना ही होगा तो मुंगेर में बड़ी खबर वहां से आती हुई जहां पर मुहरम के दोरान दोपक्ष आपस में ही देखे कि सरीके से उलच जाते हैं और जमकर इस दोरान विवाद होता है एक दूसरे पर पत्थरबाजी की गई है पत्थरबाजी में कई लोग इस दोरान घायल बताए जा रहे हैं तो मुहरम के दोरान दोपक्ष के लोग आपने सामने आ जाते हैं हवेली खड़क पुर्थाना शेत्र का ये मामला पुलिस ने मामले को हाला के शांत करा लिया है तो मुंगिर से ये बड़ी कबर जा हाँ अवेली खड़कुर्थान शेत्र में मुहरम के दोरान ही दोपक्षो के लोग एक दूसरे क्या में सामने आ गए और फिलाल इस सिती को कंट्रोल में फुलिस के तरफ से किया गया है तो मुहरम के दोरान दोपक्षो के बीच विवात से जोड़ी भी खबर मुंगर यहां देखे मुंगिर से आती ही अर अब तस्वीरे भी आ गए है जड़ा तस्वीर देख लीजे किस तरीके के हालात हो गए आखिर पत्थर बाजी क्यों क्यों यहां पर इस सरख के हालात बन कि एक दूसे के सामने लोग जैसे जमकर बवाल करने से भी परहेज करने को तैयार नहीं है शांतिपुर्ण माहौल बनाए रखने की न्यूज 18 हाला की बार-बार आपसे अपील करता है आप वाहों पर ध्यान मत दीजिए सारजनिक संपत्ति को नुकसान मत पहुंचाई और मतलब हम लोग से कोई मेटा नहीं था हम लोग एने डोल जा रहे थे तो हम लोग से सब्सक्राइब में थे और दारे को मेरे वास्तर करा के मौट तो वहीं अवादाबी मोहरम जुलूस के दारान फिलिस्तीनी जंडा लहराय जाने के बाद पुलिस इस वक्त अलाट पर है और अब जुलूस की निगरानी CCTV कैमरे और ड्रोन के जर्ये की जाएगी जरे के सभी थाना में एक ड्रोन मोहया कराया क्या है ताजिया जिस रास्ते से गुजरेगी उसकी निगरानी ड्रोन से अब होगी ताकि सुरक्षा में कहीं से कोई चूक न हो जाए इस खबर पर ज्यादा जानकारी दे रहे हैं न्यूज सेटिन संबादाता अनिल विशाल नवादा में मुहर्म के जुलूस के दौरान फिलिस्तीन का जंडा लहराय जाने के बाद नवादा पुलिस अब अलर्ट मोड पर आ गई है और सभी थानोचित को हाईलर्ट पर कर दिया गया है अब नवादा पुलिस की रननिती में थोड़ा बदलाओ आया है और जितने भ लगबक जैसा देख सकते हैं कि लगबक सभी थाने में जितने भी अधिकारी है उन सभी को एक ड्रोन मुहिया करा दिया गया है और ड्रोन के जरिये ही जो मार्ग जिसे गुजरेंगे ताजिया उनकी निगरानी रखी जाएगी इसके पहले भी जो है CCTV कैमरे से निगरानी र इसके नवादा पुलिस के लगबक सभी थानों में ड्रोन जो है वो उपलव्द करा दिये गया है और जितने भी पुलिस करनी है उन्हें ट्रेनिंग दी जा की बजाबते यहाँ पे हैंडलर को भी यहाँ पे अपॉइंट किया गया है अगर किसी प्रकार की कोई कमी आती है तो हैंडलर उन्हें तक्काल मदद पहुंचा सकते हैं तो नवादा जिले में 17 तारिक को ग्रामिन इलाके में ताजिया का पहला होगा और 18 तारिक को शहरी राके में होगा तो पुलीस के तरफ से 54 दरस्था कर दी गई है और नवादा पुलीस पहले से ज्यादा अलर्ट मोड के आ गई है अमिल विशाल लूज एटीन नवादा क्यामूर से बड़ी खबर जा मौरम जुलूस को लेकर डीजे जब्त किया गया है पुलिस की कारवाई का हाला कि लोकों की तरफ से विरोध किया गया डीजे बजाने की तैयारी की जा रही थी मौरम जुलूस में और ऐसे में इसे जब्त किया क्या है हाला कि जैसे ही पुलि इस नहीं हाला कि जो पहले से निर्देशित हैं उसमें कहा है कि भाई कोई डीजे नहीं बज़ेगा आप ताजिया निकालिए और इस जुलूस में शामिल भी होई है लेकिन शान्तेपोन तरीके से और ऐसे बे इस डीजे को बजाने की जब तयारी थी तो इससे जब कर लिया क पढ़ कर लिया जा रहा है कि इस रोक के बावजूद मोहनिया शेहर के बड़ी बैसार में एक पिक-अप डीजे को फिर से तैयार किया जा रहा था बांधा जा रहा था कई साउंड बॉक्स इंसमें लगे ہोए थी और खबर मिलते ही पोलिस की टीन यहाँ पर पहुँचती ह और कार्रवाई करते हुए इस डीजे को जब्द कर लिया गया मोहनिया डेसपी दिनीब कुमार ने कहा कि मोहरम को लेकर जिलाधिकारी और अनुमंधल पदाधिकारी ने शांती समिती की बैठक की थी जिसमें ये सपष्ट रूप से कहा गया था कि डीजे नहीं बजेगा लेकिन फिर भी लोग मान नहीं रहें सुप्रीम कोट का आदेशे की डीजे पर प्रतिबंध रहेगा अगर कोई डीजे बजाता है या फिर पकड़ा जाता है तो उसके खिलाफ कारवाई की थाएटी मौनिय थाना अंतरगाद एक पिकप पुरा डीजे भगा हुआ था जब्द करका भी थानाम रखी गई है अगर आपके मना करने के बाद भी अगर आप बुलंदन कर रहे हैं काई कि सुप्रिम कुट आदेशे की डीजे पूरता पर दिबंध रहेगा अगर कोई दिजे बजाता है अब पकड़े था तो उस पर प्रत्स्विकी दर्ज करते हैं विद्धी समत करवाई की जाएगी अभी मुहर्म को लेकर के डियन साब भी इस कमिटी किये थे और इस डियन सर के साथ प्रियों करने रभ्रयास कर रहे हैं जहां भी हम लोग को सुछना मिल रही है उस पर तुरित तरवाई की जा रही है अब बड़ी बजार मौनिया से भी डिया जब की गई है और लोगों को अपील भी करना चाहेंगे कि इस तरह के काम में सामिल नहीं हो तो BPSC की तरफ से उन्नी सुलाई से शुरू होने वाली सिक्षक भरती परिक्षा फिस्त्री को लेकर गोपाल गंच में दस परिक्षा केंद्र बनाए गए हैं जिला मुख्याले में पांच और हथवा अनुमंडल में पांच केंद्रो पर दो पहर के 12 बचे से धाई बचे तक परिक्षा होके जिला प्रशासन की तरफ से परिक्षा कुले कर तयारियां तेज कर दी गए हैं जिला मुख्याले में पांच और हथवा अनुमंडल में पांच परिक्षा केंद्र बनाए गए हैं इनमें भी एम इंटर कॉलेज, SS बालिका प्लस टू विद्धाले, DAV प्लस टू विद्धाले, MM उर्दू प्लस टू विद्धाले और ठावे में इस्तित मुखी राम प्लस टू विद्धाले शामिल है इसके अलावा हथुआनुमंडल की बात करें इसलामिया, उर्दू कॉलेज, डॉक्टर राजेनर प्रशाद कॉलेज, इसके अलावा सी परताप प्लस टू विद्धाले सामिल है गुपालगन के डिये मुखंबत मक्सुदाला में ये कहा है कि परिच्छा सांती पुर्ण और कदा चार मुक्त संपन कराने को लेकर जीला प्रशातर ने सभी अस्तर पर तयारिया तेज कर दी है परिच्छा के अंदरों के आस पास 500 मिटर की परिधी में अनुमंडल परिकारी की ओर से निसधाग्या लगाई गई है वहीं अगर बात करें परिच्छा की तो दोपहर में 12 बजे से धाई बजे तक परिच्छा चलेगी कुल धाई गंटे की ये परिच्छा होगी और प्रती दिन एक पाली में ही परिच्छा ली जाएगी तो ऐसे मैं कदाचार मुक्त परिच्छा संपनकरानव को लेकर परिच्छासन की पूरी टीन इस वक्त चुट गई है वहीं कुमार्नी जे टीन पाल गंच मुगेश सेहनी की पिता के हत्या के बाद बीचे पिविधायक ललन पासवान ने एक बड़ा बयान दिया है उन्हें कहा कि ये पक्ष और विपक्ष का मामला नहीं है जन प्रतिनिधी के परिवार के पिता के हत्या का मामला है कोई भी जन प्रतिनिधी हो उसके परिवार को सुरक्षा मिलनी ही चाहिए ताकि हम लोग समविधान की शपत के अनुसार काम कर सकें उन्होंने कहा कि ऐसा नहीं कि आरजेडी कॉंग्रिस सरकार में हत्या नहीं हो रही थी आज जन प्रतिनीधी को डर लग रहा है बच्चों को अपने परिवार को बाहर भेजने में डर लगता है ललन पासवान ने कहा कि जन प्रतिनिधियों की सुरक्षा जो मिली हुई है वो परियाप्त नहीं है बात करते हैं बीजेपी के पिरपेंती से विधायक ललन पासवान से ललन जी विहार में कानून व्यवस्ता के सिती को लेकर के सवाल खड़े किये जा रहे हैं विपक्ष की तरब से जन प्रतिनिधी रह चुके हैं विहार सकार में मंत्री रह चुके हैं मुगे सहने उनके पिता की हत्या होती है क्या कहेंगे आप देखिए ये पक्ष विपक्ष का मामला नहीं है मामला जन प्रतिनिधी के परिवार उसके पिता की हत्या का है और कोई भी जन प्रतिनिधी हो उसके परिवार को और उसको संपूर्ण सुरक्षा मिलनी चाहिए दाइक Lucky वो सतंद रूप से भैवुक्त हो करके वो काम कर सके, यती तरह से सम्दान का सपत लेते हैं हम लोग, और सम्मधान का सपत के अनुसार हम काम कर सके, और आज विपक्ष को हला के कोई जुरत नहीं, विपक्ष दूद की धूली भी नहीं है, ऐसा नहीं है, कि राज़त में प्रदेश सित में कोई काम कर सके आपको भाय लगता है विहार में डर लग रहा है ने ने ऐसे महाल में किसी को भाय लगता है अच्छे अच्छे लोगों को भाय लग रहा है आज जनपरतिनिती सोच रहे हैं अपने परिवार को बाहर बेजने, अपने बच्चों को पढ़ने बेजने में, अपने परिवार को बाहर बेजने के लिए डर डर लग रहा है, कि आज हमारे साथ, हम जो हमारा बदला, हमारे परिवास न ले, हमको डिस्टरब करने के लिए, हमको परिशान करने के लिए, हमारे परिवार को टा तो मोहरम जुलूस पे हुड़दंग और थाधिया किना पर थांडों के घटना को लेकर केंद्रिये कपड़ा मंत्री गिराज सिंग ने विपक्ष पर जम करने जाना साधा पटना के राजा बाजार में हुई घटना और मुझजफरपुर में पुलिस पर पत्थरबाजी को लेकर गिराज सिंग ने कहा कि ऐसी घटनाओं पर मुसल्मानों का वोट लेने वाले लालू प्रिसाद और कॉंग्रिस की जुबान नहीं खुलती गिराज सिंग ने कहा कि NDS स पहड़े जम्मू कस्मीर में हो अत्वकी रजा जहर उगले और थोड़ी सी कम सीटे आने के कारण अगर उत्तर प्रदेश और बिहार में मुशल्मानों के अंदर लालू जादब कांग्रेश ने जो समर्थन किया है जुबान नहीं खुल रही है जब वो मुशल्मान का बोर्ट तो लेते लेकिन मुशल्मान की हरकतों पर उनकी जुबान नहीं खुलती वहाँ भी जो राजा बजार में हुआ है उसके पीछे चंदा ही है उन दुकानों को उस एरिया में धबकाना वहाँ एक बड़ा मुहला है मुशल्मानों का अब दादा गिरी चलेगा लेकिन चलेगा नहीं क्योंकि NDA की शरकार है इसका जबाब उनको देना ही पड़ेगा भारत को चुनवती दे रहे हैं भारत के हिंदुओं में एक आक्रोष पैदा कर रहे हैं ललकार रहे हैं और मैं तो कहता हूँ कांग्रेश के नेता पंडित नहरू उस समय अगर अंबेदकर की बात मान लिये होते पटेल की बात मान लिये होते राजंद्र बाबु की बात मान लिये होते सारे मुशलमानों को ट्रांसफर कर देते जे समय टुक्रे टुक्रे हुआ भारत का तो आज तौकी रजा पैदा ही नहीं लेता तो राजानी फट्टा में मेट्रो का काम तेज गती सी चल रहा है सीम नितेश कुमार ने भी आज मेट्रो कारे का निरिक्षन किया मेआर संग्रहाले के पास मेट्रो टरनल कामो के मेंट्री नितेश कुमार ने निरिक्षन किया और इसके बाद CM पुराना संग्रहाले भी पहुंचे और जैजा लिया बताया जा रहा है कि बहुत जल्द ही पटना संग्रहाले में भी आम दर्शकों के लिए इसे अब खोल दिया जाएगा इस खबर पर ज्यादा जानकारी दे रही है पटना संवादा था विनीता मिश्रा आप साफ तोर पर यहां देख सकते हैं बिहार मेट्रो का निरिक्षन करने मुख्यमंत्री नितिश कुमार बिहार म्यूजियम पहुंचे हैं जहां पर टनल का निर्माने कारे चल रहा है बिहार में जल्द से जल्द मेट्रो शुरू किया जाए उसे के मद्दे नजर निरिक कि तहट शुरू होने वाला है और उसके मद्दे नजर कई स्टेशन भी बनाए जा रही हैं बिहार म्यूजियम के पास भी टनल का निर्मानिकारे हो रहा है और उसी के निर्क्षन के लिए बिहार के मुख्यमंत्री नितिश कुमार बिहार म्यूजियम पहुंचे हैं इसके निर्मान कारे भी तेजी से चल रहा है विहार म्यूजियम और पुराने म्यूजियम दोनों के बीच सुरंग का निर्मान भी होगा यानि तमाम ऐसी गतिविधिया हैं जो आने वाले दिनों में देखने को मिलेगी और उसी के मद्दे नजर मुख्यमंत्री नितिश कुमार नि निर्क्षन करने मुख्यमंत्री खोद यहां पहुंचे हैं उनके साथ बिहार के डिपुटी सीम विजय सिनहा पत्ना डियेम एससपी तमाम पुलिस पदाधिकारी भी यहां मौजूद है और यहां देख सकते हैं तस्वीर जहां मुख्यमंत्री नितिश कुमार निर्क्षन कर रहे हैं मेट्रो के निर्मानिकारे का निर्क्षन कर रहे हैं यहां टनल का निर्मानिकारे हो रहा है और उसी के मद्दे नजर जो सक्त सुरक्षा है वो भी देखने को मिल रही है जो गतिविधिया है वो नजर आ रही है यहां साथ तोर पर आप जो तस्वीर है वो देख सकते हैं कि मुख्यमंत्री नितिश कुमार यहां निरेक्षन कर रहे हैं आने वाले दिनों में मिठो तेज गती से और उस पर काम होगा और बिहार के लोगों को नई सौगात मिलेगी क्यामें दिफक के साथ विनीता मिश्रा निव्ज एक निपटना